दोस्तों, आज हम एक ऐसी फिल्म के बारे में बात करने वाले हैं जो 2018 में आई थी और अब 2024 में फिर से रिलीज हुई है। मैं बात कर रहा हूँ Tumbbad की। ये कोई साधारण horror फिल्म नहीं है, बल्कि आपको ऐसा लगेगा जैसे बचपन में जो दादी माँ की डरावनी कहानियाँ सुनते थे, हर सीन में कुछ नया देखने मिलेगा। अगर फिल्म की स्टोरी ने आपका दिल जीत लिया या हमारी वीडियो आपको मस्त लगी हो तो लाइक कर देना। हमारा 5000 लाइक्स का टारगेट है, वो जल्दी से पूरा करवा देना। और अगर आपको Tumbbad पसंद आई हो तो कमेंट्स में Tumbbad जरूर लिखना, शेयर भी करना और सबसे जरूरी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और हाँ, वो बेल आइकन दबा देना ताकि हमारी नई नई वीडियोस की अपडेट्स आपको सबसे पहले मिले। हमने डेडपूल और वुल्वरिन का भी जबरदस्त एक्सप्लेनेशन किया है, उनकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, जरूर देखना, वो भी आपको बहुत पसंद आएंगी। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस जबरदस्त फिल्म Tumbbad की कहानी। इस फिल्म की कहानी की शुरुआत में हम देखते हैं कि विनायक नाम का एक आदमी अपने बेटे पांडुरंग को पूर्ति की देवी की कहानी सुना रहा है। पूर्ति की देवी अनगिनत अनाज और सोने की प्रतीक मानी जाती है और वो धरती की कोख से जुड़ी होती है। जब ब्रह्मांड की शुरुआत हुई थी, देवी ने इसी कोख से 16 करोड़ देवी देवताओं को जन्म दिया था। लेकिन सबसे ज्यादा प्यार उन्हें अपने पहले बेटे हस्तर से था। हस्तर का नाम आज किसी भी पुराण में नहीं मिलेगा, क्योंकि उसने देवी का सारा सोना और अनाज हड़पने की कोशिश की थी। सोना तो उसने अपनी मनमानी से ले लिया, लेकिन जैसे ही वह अनाज की ओर बढ़ा, बाकी देवताओं ने उस पर हमला कर दिया। हर वार से हस्तर तिनकों की तरह बिखरता चला गया। इससे पहले कि वो पूरी तरह मिट जाता, देवी ने उसे बचा लिया, लेकिन शर्त यह थी कि उसे कोई नहीं पूजेगा और उसका नाम हमेशा के लिए भुला दिया जाएगा। कई युग बीत गए और हस्तर अपनी माँ की कोख में सोता रहा, लेकिन एक दिन हमारे पूर्वजों ने उसे याद किया और उसके नाम का मंदिर बना दिया। तब से कहा जाता है कि देवताओं का क्रोध बारिश और बाढ़ के रूप में Tumbbad पर गिर रहा है। अब कहानी हमें 1918 के समय में ले जाती है, जहां विनायक की मां एक अमीर आदमी की नौकरानी थी। उस आदमी को सब सरकार कहकर बुलाते थे। विनायक की मां उसकी हर जरूरत और इच्छा को पूरा करने की कोशिश करती थी, इस उम्मीद में कि वो उसे हस्तर की मूर्ति पर रखी सोने की मुद्रा देगा। लेकिन सरकार का कहना था, ऐसे नहीं मिलेगा, इसके लिए मेहनत करनी पड़ती है। इस बीच घर पर विनायक और उसका भाई सदाशिव परेशान थे कि उनकी मां अब तक घर क्यों नहीं लौटी। कहानी अब और भी डरावने मोड़ पर पहुंच जाती है। जब विनायक ने दादी के लिए खाना बनाया तो खुद ले जाने के बजाय उसने अपने छोटे भाई सदाशिव को भेजने का फैसला किया। लेकिन जैसे ही सदाशिव दरवाजे तक पहुंचता है, उनकी मां आ जाती है और दोनों भाइयों को जोर से डांट लगाती है। मां खुद खाना बनाती है और फिर दादी के कमरे में जाती है। यहाँ हमें देखने को मिलता है कि दादी कोई आम इंसान नहीं थी, वो एक भयानक शैतान जैसी दिखने लगी थी। उनका शरीर सड़ चुका था और वो कई सालों से ऐसे ही एक कमरे में पड़ी हुई थी। उनकी डरावनी हालत की वजह से घर के सभी लोग उनसे खौफ खाते थे और कोई उनके पास जाने की हिम्मत नहीं करता था। हर वक्त उन्हें बस सुलाकर रखा जाता था ताकि वो उठकर कुछ न करें।
विनायक और उसकी माँ की बातचीत से ये बात भी सामने आती है कि विनायक को भी सोने की मुद्रा चाहिए, वही मुद्रा जो हस्तर की मूर्ति पर थी। इसके साथ ही हमें ये पता चलता है कि सरकार, जो उनका पिता था, वास्तव में विनायक और सदाशिव के नाजायज बेटे थे। ये बूढ़ी दादी सरकार की दादी थी और सरकार ने उनके ख्याल रखने का जिम्मा विनायक और उसकी माँ को सौंप दिया था, क्योंकि कोई और इस डरावनी दादी की देखभाल करने को तैयार नहीं था। अचानक दादी जाग जाती हैं और कहती हैं, मुझे खजाना नहीं चाहिए, मुझे जान चाहिए। माँ डरते डरते उनके पास जाकर कहती हैं, सो जा वरना हस्तर आ जाएगा। ये सुनते ही दादी तुरंत सो जाती हैं। तभी खबर आती है कि सरकार अब इस दुनिया में नहीं रहा। माँ कहती है, अब यहाँ रहने का कोई मतलब नहीं, हम Tumbbad छोड़कर पुणे चले जाएंगे। लेकिन विनायक का ध्यान अभी भी महल में छुपे खजाने पर था। वो माँ से कहता है, महल में कहीं न कहीं खजाना जरूर छुपा हुआ है, चलो उसे ढूंढते हैं। माँ उसे जवाब देती है, सरकार ने अपनी पूरी जिंदगी लगा दी खजाना ढूंढने में, लेकिन उसे कभी कुछ नहीं मिला। उसने पुरखों की सारी कमाई भी उड़ा दी, अब वहाँ कुछ नहीं बचा। फिर विनायक अपनी माँ से कहता है, ये बूढ़ी दादी तो सरकार की दादी है, क्यों न उससे पूछ लिया जाए। माँ गुस्से में कहती है, अगर तेरे में हिम्मत है तो जा, खुद जाकर पूछ ले। इतने में अचानक एक हादसा हो जाता है। सदाशिव पेड़ से गिरकर बुरी तरह घायल हो जाता है और माँ उसे लेकर फौरन अस्पताल की ओर दौड़ पड़ती है ताकि उसे बचा सकें। कहानी अब एक भावुक मोड़ लेती है। जब विनायक के छोटे भाई सदाशिव की मौत हो जाती है तो उनकी माँ पूरी तरह टूट जाती है और महल की ओर चली जाती है जहाँ सरकार रहता था। माँ विनायक से कहती है, आज बुढ़िया को तुम्हें ही खाना खिलाना होगा, अगर वह उठ गई तो उसे कहना सो जा वरना हस्तर आ जाएगा, वो तुरंत सो जाएगी। विनायक अपनी पूरी कोशिश करता है कि वो खाना बना सके, लेकिन सब गड़बड़ कर देता है और सामान अपने ऊपर गिरा लेता है। इस बीच दादी भूख के मारे जाग जाती है और बोलती है, तुझे खजाना चाहिए क्या? पहले खाना ला, भूख लगी है, नहीं तो मैं तुझे ही खा जाऊंगी। विनायक घबराकर खाना बनाने भागता है, लेकिन गलती से दरवाजा खुला छोड़ देता है। दादी बाहर निकल आती है और उसे पकड़कर घसीटते हुए अपने कमरे में ले जाने लगती है। विनायक को याद ही नहीं आ रहा था कि उसकी माँ ने क्या कहा था। फिर किसी तरह उसे याद आता है और वो जल्दी से बोलता है, सो जा वरना हस्तर आ जाएगा। इतना सुनते ही दादी तुरंत सो जाती है। जब माँ वापस आती है तो वह विनायक को लेकर जाने लगती है, लेकिन विनायक जिद करता है कि बुढ़िया दादी को बांध कर रखते हैं और तब तक खाना नहीं देंगे जब तक वो खजाने का राज नहीं बता देती। माँ बहुत गुस्से में उसे सोने की एक मुद्रा देते हुए कहती है, यही चाहिए था ना तुझे, ले और चुप बैठ, तेरा भाई मर गया और तुझे खजाने की पड़ी है, इससे अच्छा होता कि तू मर जाता उसकी जगह। तुझमें वही लालच भरा है जो तेरे बाप सरकार में था। आज के बाद कभी Tumbbad वापस नहीं आएगा। माँ के इतने कहने के बाद विनायक मजबूरी में कह देता है, हाँ कभी नहीं आऊंगा। अब कहानी पंद्रह साल आगे बढ़ती है। विनायक एक बार फिर अपने Tumbbad वाले घर वापस आता है, इस बार खजाने का पता लगाने के लिए।
जब वह अपने पुराने घर पहुंचता है तो देखता है कि दादी अब भी जिंदा है, लेकिन उसकी हालत बेहद खराब हो चुकी है। उसका दिल शरीर के बाहर धड़क रहा था और उसका धड़ जमीन में धंसा हुआ था, जैसे किसी पेड़ ने उसे जकड़ लिया हो। विनायक पूछता है, दादा के मरने के बाद तुम्हें सती पर क्यों नहीं बिठाया? दादी जवाब देती है, उन्हें मेरी जरूरत थी, मैं कुएं में उतरने में सबसे तेज थी, लेकिन अब तुम वहां मत जाना। इस श्राप का अंत मुझसे हुआ था, इसे फिर से शुरू मत करो। विनायक लालच में आकर कहता है, खजाना कहाँ है, मुझे बताओ, उसमें से आधा हिस्सा तुम्हारा होगा। दादी हंसते हुए कहती है, मुझे खजाना नहीं चाहिए, मुझे मुक्ति चाहिए, मुझे आग में जलाकर मुक्ति दे दो। वहां नहीं जाना, ये तेरे हाथ में है, उसके बाद तेरे हाथ में कुछ नहीं रहेगा। विरासत में मिली हर चीज पर दावा मत करना। विनायक जवाब देता है, अगर मैं नहीं करूंगा तो कोई और कर लेगा। दादी गहरी सांस लेते हुए कहती है, तू भी लालची है, बिल्कुल अपने बाप की तरह। कहानी अब एक दिलचस्प मोड़ पर पहुंच जाती है। जब विनायक ने दादी को मुक्ति दी तो वो सीधा महल की ओर खजाने की खोज में निकल पड़ा। महल के भीतर एक कुआं था, जिसके नीचे उतरकर विनायक महीनों तक सुरंग खोदता रहा। आखिरकार उसे एक बक्सा मिलता है, जिसे देखकर उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। वो बक्सा लेकर खुशी खुशी अपने घर लौटता है, लेकिन जब वह घर पहुंचता है तो उसकी हालत इतनी बदल चुकी थी कि पड़ोसी और उसकी पत्नी वैदेही उसे पहचान भी नहीं पाते। हालांकि जल्द ही सब ठीक हो जाता है और विनायक वैदेही के साथ प्यार भरे पल बिताने लगता है। खजाना मिलने की खुशी में विनायक अफीम का धंधा करने वाले राघव के पास जाता है, जिससे उसने पहले ही उधारी ले रखी थी। विनायक राघव को सोने की मुद्रा बेचता है और अपना कर्ज चुका देता है। इसके बाद जब भी उसे पैसों की जरूरत होती, वह महल से सोने की मुद्राएं लाकर बेचता। कभी दो, कभी चार, कभी सोलह, वह लगातार मुद्रा लाता रहता। राघव के मन में सवाल उठने लगा कि विनायक एक साथ पूरा खजाना क्यों नहीं लाता। विनायक इतनी सोने की मुद्राएं लाने लगा था कि राघव के पास खरीदने के लिए पैसे खत्म हो गए और अब उसने फिर से विनायक से उधार लेना शुरू कर दिया। विनायक की गैर मौजूदगी में राघव उसकी बीवी वैदेही के पास जाता है और उससे पूछता है कि विनायक आखिर सोना लाता कहाँ से है, लेकिन वैदेही को भी कुछ नहीं पता था। तभी विनायक आ जाता है और उसे समझ में आ जाता है कि राघव के दिमाग में कुछ गहरे सवाल चल रहे हैं। अब विनायक के पास पैसा आ चुका था और उसने अपनी जिंदगी में थोड़ी और शान और शौकत जोड़ ली थी। पहले वो पैदल या Tumbbad से जाता था, लेकिन अब उसने बाइक खरीद लिया था, जिससे वो महल तक मजे से पहुंचने लगा। उसकी जिंदगी में ऐशो आराम का दौर शुरू हो चुका था। उसे एक बेटा भी हुआ और अब वो बिल्कुल अपने पिता सरकार की तरह ऐशो आराम की जिंदगी जीने लगा था। एक दिन राघव विनायक के पास एक लड़की लेकर आता है और उसे अपने घर की नौकरानी बनाने का प्रस्ताव देता है। साथ ही वह विनायक से कहता है कि अगर वह इस लड़की को रख ले तो उसका उधार भी माफ हो जाएगा। राघव की असल मंशा थी कि वो लड़की विनायक की हवस को शांत करे। विनायक उसे अपने घर में रख लेता है। रात को वही लड़की विनायक को रिझाने की कोशिश करती है। उसे विनायक के पास बहुत सारे पैसे दिखाई देते हैं। पैसे देखकर वो विनायक को एक राज की बात बताती है। लड़की कहती है, राघव ने मुझे इसलिए यहाँ भेजा है ताकि मैं तुम्हें दो दिन तक अपने साथ उलझाए रखूं। उधर हमें यह देखने मिलता है कि राघव महल के बाहर पहुंच चुका था। उसे यह तो पता था कि विनायक यहाँ आता है, पर यह नहीं पता था कि वह महल के अंदर जाकर क्या करता है। अब कहानी अपने चरम पर पहुंच जाती है।
विनायक को पता था कि राघव महल के पास ही कहीं है, लेकिन वह अपनी चालाकी से सोना निकालने की प्रक्रिया शुरू करता है ताकि राघव को सब कुछ दिखे। राघव देखता है कि विनायक कुएं के अंदर उतरता है और कुछ देर बाद सोने की मुद्रा लेकर वापस बाहर आता है। राघव को यह सब बड़ा आसान लगने लगता है। विनायक के जाने के बाद राघव भी उसी कुएं में उतरता है और सुरंग के जरिए बक्से तक पहुंच जाता है। लेकिन जब वह बक्सा खोलता है तो उसमें सोना नहीं बल्कि एक और गहरी सुरंग निकलती है। राघव रस्सी के सहारे नीचे उतरता है, लेकिन उसे एहसास नहीं था कि वह किसी जिंदा चीज के अंदर प्रवेश कर रहा है। हर चीज उसे एकदम जीवित लगने लगती है। वहाँ उसे एक डब्बा दिखता है जिसे वह रगड़ता है, यह सोचकर कि शायद कोई जिन्न बाहर निकलेगा। लेकिन जब कुछ नहीं होता तो वह डब्बा खोल देता है। उसके अंदर विनायक के जैसे ही आटे की गुड़िया होती है। राघव गुड़िया उठाकर सोचने लगता है कि आखिर इसका क्या मतलब है। तभी अचानक हस्तर, जो शैतान जैसा प्राणी था, राघव पर हमला कर देता है। कुछ देर बाद विनायक भी नीचे आता है और देखता है कि राघव दीवार पर चिपका हुआ है, उसका शरीर गल रहा है और पिघलता जा रहा है, बिल्कुल अजीब सी हालत में। विनायक कहता है, सो जा राघव, वरना हस्तर आ जाएगा। और राघव सचमुच दादी की तरह सो जाता है। इसका मतलब था कि राघव अब दादी जैसा शैतान बन गया था। फिर विनायक आटे का गोला बनाता है और गुड़िया बाहर निकालता है। जैसे ही हस्तर गुड़िया देखता है, उसे खाने के लालच में वापस आ जाता है। हस्तर की कमजोरी यही थी कि वह आटे के गोले के अंदर नहीं घुस सकता था, क्योंकि वह अनाज नहीं चुरा पाया था। विनायक मौका देखकर गुड़िया को दूर फेंकता है और हस्तर उसे खाने में लग जाता है। इस दौरान विनायक हस्तर की पीठ पर बंधी पोटली खोलता है, जिससे ढेर सारे सोने के सिक्के गिरते हैं। विनायक फटाफट कुछ सिक्के उठाता है और रस्सी से चढ़ने लगता है। ऊपर चढ़ते समय वह राघव को भी जला देता है ताकि वह ऐसे ही तड़पता न रहे। हस्तर गुड़िया खा चुका था और अब वह विनायक को पकड़ने भागता है, लेकिन विनायक तेजी दिखाते हुए ऊपर पहुंच जाता है और बक्सा बंद कर देता है। इस तरह विनायक हर बार अपनी जान जोखिम में डालकर सोने की मुद्राएं लाता था। दादी भी अपने समय में बिल्कुल ऐसा ही करती थी, पर शायद एक समय हस्तर ने उन्हें छू लिया था, जिससे वह भी शैतान जैसी बन गई थी। यही कारण था कि दादी बार बार विनायक को चेतावनी देती थी कि खजाने की लालसा विनाश का रास्ता है। उन्होंने खुद यह खतरनाक सच जाना था और वो चाहती थी कि विनायक भी इससे बचे। अब कहानी अपने सबसे भावुक और गंभीर मोड़ पर पहुंच जाती है। विनायक की मां ने उसे बार बार चेतावनी दी थी, वहां मत जाओ, क्योंकि उन्होंने खुद जो झेला था वो नहीं चाहती थी कि विनायक भी वही झेले। वैधी भी समझ जाती है कि घर में रह रही लड़की लगातार उसके पति को रिझाने की कोशिश कर रही थी, इसलिए वह उसे घर से बाहर निकाल देती है। कहानी अब चौदह साल आगे बढ़ती है। विनायक अब बूढ़ा हो चुका है और उसकी हालत ऐसी हो गई थी कि वह अब रस्सी चढ़ने की ताकत नहीं रखता। उसका बेटा पांडुरंग बड़ा हो चुका था और विनायक ने उसे इस खतरनाक काम के लिए प्रशिक्षित किया था ताकि वह उसकी जगह महल से सोना ला सके। लेकिन एक दिक्कत थी, पांडुरंग को पोलियो था और इसी कारण विनायक को उस पर पूरा भरोसा नहीं था कि वह इस काम को कर पाएगा।
विनायक की दो छोटी बेटियां भी थी, लेकिन वो इतनी छोटी थी कि उन्हें इस काम में शामिल नहीं किया जा सकता था। इसी बीच विनायक ने उस लड़की को अब भी अपने घर में रखा हुआ था और वैदेही अब कुछ नहीं कहती थी, क्योंकि विनायक जो भी कमा कर लाता था उसी से घर चलता था। लेकिन समय के साथ पैसों की तंगी बढ़ने लगी और मजबूर होकर विनायक ने पांडुरंग को साथ ले जाने का फैसला किया। रास्ते में पांडुरंग अपने पिता से पूछता है, बाबा Tumbbad में क्या है? विनायक जवाब देता है, अगर कोई ऐसा देवता हो जो तुझे छूकर अमर बना दे और तुझे पता हो कि बेशुमार खजाना कहाँ है, तुझे सिर्फ दो ही चीजों की फिक्र हो, सोना और खाना, क्या तू ऐसा चाहेगा? पांडुरंग मासूमियत से कहता है, ऐसा कौन नहीं चाहेगा बाबा। विनायक गंभीरता से कहता है, जिसे ये मालूम हो कि ये वरदान नहीं है बल्कि मौत से भी भयंकर श्राप है। विनायक जहाँ जाता था वो देवी की कोख थी जहाँ हस्तर रहता था। हस्तर ने सोने पर तो कब्जा कर लिया था, लेकिन वह अनाज पर कब्जा नहीं कर पाया था, इसलिए वह कई सालों से भूखा था। जैसे ही उसे आटे की गुड़िया मिलती वह उस पर टूट पड़ता। उसकी सबसे बड़ी कमजोरी यही थी कि वह आटे के बने गोले के अंदर नहीं आ सकता था, क्योंकि उसे अनाज नहीं चुराने दिया गया था। इसलिए उसे आटे से डर भी लगता था और वह भूखा भी रहता था। अब विनायक अपने बेटे पांडुरंग को उसी देवी की कोख में अभ्यास के लिए ले जाता है, ताकि उसे सिखा सके कि सोने की मुद्रा कैसे चुरानी है और कैसे हस्तर से बचना है। लेकिन विनायक के दिल में हमेशा ये डर था कि क्या पांडुरंग इस खतरनाक श्राप से बच पाएगा या फिर उसका भी वही अंजाम होगा जो उसकी दादी और राघव का हुआ था। जब पांडुरंग ने विनायक से पूछा, हस्तर कब आएगा? विनायक ने जवाब दिया, जब आटे की गुड़िया लाओगे तभी आएगा। पांडुरंग ने अपनी कमीज से एक आटे की गुड़िया निकालते हुए कहा, मैं तो ले आया। आटे की गुड़िया देखते ही हस्तर तुरंत आ जाता है और दोनों वहां से भागने लगते हैं। इसी बीच पांडुरंग अपनी जान की परवाह किए बिना कुछ सोने की मुद्राएं चुराने में कामयाब हो जाता है। विनायक उसे वापस जाकर खूब डांटता है, जब मना किया था तो आटे की गुड़िया क्यों ले गया? लेकिन फिर भी विनायक वह सिक्के रख लेता है और एक सिक्का पांडुरंग को पहली कमाई के तौर पर दे देता है। इस पल से यह साफ हो जाता है कि पांडुरंग भी अपने पिता की तरह लालची बन चुका था। उसे अपनी जान की परवाह कम और सिक्के चुराने की जल्दी ज्यादा थी, या शायद वह अपने पिता को खुश करना चाहता था, इसलिए उसने इतना बड़ा जोखिम उठाया। इस बीच देश को आजादी मिल चुकी थी और Tumbbad भी जल्द ही सरकार के नियंत्रण में आने वाला था। विनायक को यह चिंता सताने लगी कि अब वह महल में कैसे जाएगा, क्योंकि उसके पास कोई दस्तावेज नहीं थे जो यह साबित कर सके कि महल उसका है। इसके साथ ही पैसों की कमी भी बढ़ती जा रही थी। तभी पांडुरंग एक और बड़ा सुझाव देता है, क्यों न हम हस्तर की पूरी पोटली ही चुरा लें, हम बहुत सारी आटे की गुड़ियां साथ ले जाएंगे। वह एक गुड़िया खाएगा, हम दूसरी फेंकेंगे, फिर तीसरी, और इस तरह खजाना ले आएंगे। विनायक को पांडुरंग का यह आइडिया सही लगता है और वे दोनों ढेर सारी आटे की गुड़ियां बनाकर देवी की कोख में वापस जाते हैं। शुरुआत में जैसा उन्होंने सोचा था वैसा ही होता है। वे हस्तर को गुड़ियां खिलाकर उसका ध्यान भटकाते हैं, लेकिन फिर कुछ ऐसा होता है जिसकी उन्हें उम्मीद नहीं थी। वहाँ एक हस्तर नहीं बल्कि कई सारे हस्तर आ जाते हैं।
जितनी गुड़ियां उतने ही हस्तर। अब दोनों के होश उड़ जाते हैं। उन्हें समझ ही नहीं आ रहा था कि इतने सारे हस्तरों का सामना कैसे करें। उनकी योजना धरी की धरी रह गई थी और अब वे एक बहुत बड़ी मुसीबत में फंस चुके थे। अब कहानी अपने असली क्लाइमैक्स पर आ जाती है। पांडुरंग और विनायक ऐसी सिचुएशन में फंस जाते हैं जिसका अंदाजा भी नहीं था। जब हस्तर के इतने सारे रूप गुड़ियों के लिए आपस में भिड़ने लगते हैं, पांडुरंग फटाफट दो तीन और आटे की गुड़िया फेंकता है ताकि उनका ध्यान भटके। इसी बीच एक हस्तर आटे के गोले के अंदर गिरने वाला था और वो ताबड़तोड़ जलकर भस्म हो जाता है। ये देखकर विनायक को समझ आता है कि भाई अब एक ही रास्ता है। विनायक क्या करता है, वो सारे आटे की गुड़ियों को अपने ऊपर बांध लेता है और रस्सी पकड़कर ऊपर चढ़ने लगता है ताकि सब हस्तर उसके पीछे आएं। उसने बक्से के बाहर भी एक आटे का गोला बना दिया था ताकि अगर कोई हस्तर बाहर निकलने की कोशिश करे तो वहीं पर खत्म हो जाए। मगर ऐसा नहीं था कि गोला बना देने से सब कुछ सेट हो जाता। वो बस एक हद तक ही बचा सकता था, पूरी सेफ्टी नहीं थी। जैसे ही विनायक बाहर निकलता है, हस्तर भी बाहर आने की ट्राई करते हैं, लेकिन सब धरे रह जाते हैं। पांडुरंग जब ऊपर आता है तो उसे दिखता है कि उसका बाप विनायक वहीं जमीन पर पड़ा है। पास जाकर देखता है तो समझ आता है कि अब विनायक का शरीर भी राक्षस जैसा हो चुका था। हस्तर के छूने से उसकी हालत भी दादी और राघव जैसी हो गई थी, पूरा बदन गल रहा था। लेकिन विनायक पोटली चुराने में कामयाब हो गया था। वो पांडुरंग को वो पोटली देने की कोशिश करता है, पर पांडुरंग लेने से साफ मना कर देता है। आज उसने अपनी आंखों से देख लिया था कि लालच का अंजाम क्या होता है। पांडुरंग अब समझ चुका था कि सोने का लालच उसके पूरे खानदान को खत्म करने वाला था, इसलिए उसने उस चक्कर में पड़ने से मना कर दिया। पांडुरंग अपने बाप को मोक्ष देने के लिए उसे जला देता है। विनायक के चेहरे पर आखिर में हल्की सी मुस्कान थी, क्योंकि उसे तसल्ली हो गई थी कि उसका बेटा पोटली नहीं ले रहा। उसने देखा कि पांडुरंग ने वो लालच और श्राप का चक्कर तोड़ दिया था जो इतने सालों से चलता आ रहा था। पांडुरंग आखिरी बार अपने बाप से कहता है, बाबा सो जा वरना हस्तर आ जाएगा, और विनायक चुपचाप सो जाता है। पांडुरंग वहां से निकलता है और जाने से पहले महल का दरवाजा बंद कर देता है ताकि ये मनहूसियत अब किसी और तक न पहुंचे। और बस इसी के साथ ये मूवी खत्म हो जाती है। यह थी tumbbad फिल्म की पूरी कहानी। आशा है कि आपको यह फिल्म और इसकी कहानी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साथ ही कमेंट बॉक्स में हमें बताएं कि आपको यह कहानी कैसी लगी और कौन सा सीन आपके लिए चौंकाने वाला था। अगर आपको और ऐसी ही कहानियां सुननी है तो कमेंट बॉक्स में एक दिल वाला इमोजी भेजें, इससे हमें थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा और अगला एक्सप्लेनेशन किस फिल्म पर करना है यह भी हमें बताएं। इसके अलावा हमने Kalki 2898 AD नाम की फिल्म का भी एक्सप्लेनेशन किया है जो बहुत ही बेहतरीन है। उसका लिंक भी नीचे दिया गया है, उसे भी जरूर देखिए। फिल्मों की दुनिया में ऐसे ही साथ जुड़े रहने के लिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें।